नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study with gyan prakash में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जनसंख्या 2011 के बारे में, और यही एक ऐसा टॉपिक है जिससे प्रश्न जो होते हैं वो लगातार हर परीक्षा में बनते हैं। हालांकि प्रश्नों को जो पूछने का ट्रेंड है वो थोड़ा सा बदल रहा है, प्रश्न अब डायरेक्टली नहीं पूछे जाते हैं। खासतौर से अगर आप खंड शिक्षा अधिकारी या फिर किसी भी स्टेट लेवल पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो जो प्रश्न बनते हैं वो किस प्रकार से पूछे जाते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार के जो प्रश्न हैं उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सारा जो जो वीडियो है, सारे जो प्रश्न हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, तो अंत तक वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। और सोशल मीडिया पर यानी कि ट्विटर पर या फिर फेसबुक पेज पर या फिर टेलीग्राम पर अगर आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें study with gyan prakash लिखकर सर्च कर सकते हैं। और इसके अलावा ईमेल आईडी हमारी है study with Gyan at the rate Outlook dot com. तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज के इस वीडियो लेक्चर को। सबसे पहले बात करते हैं ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड। तो क्या बता सकते हैं कि ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड के नाम से किस वर्ष को जाना जाता है? सही जवाब होगा इसका 1921, क्योंकि फ्रेंड्स 1911 से 1911 से लेकर 1921 तक में जो जनसंख्या वृद्धि थी उसमें काफ़ी जो है कमी आई थी, ठीक है, काफ़ी डाउनफॉल देखा गया था। पहली बार ऐसा हुआ था जब जनसंख्या में कमी आई थी, तो इसी वर, इसी वजह से 1921 को जो है ईयर ऑफ ग्रेट डिवाइड के नाम से जाना जाता है। ये प्रश्न कई बार रिपीट हुआ है, तो इसको आप लोग थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन होगा कि किस राज्य की जनगणना 2011 के अनुसार, देखिए यहाँ पर जो सारे प्रश्न हैं वो जनगणना 2011 के अनुसार ही हैं। तो किस राज्य की जनगणना 2011 के अनुसार नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि से संबंधित है, ठीक है। Which of the following is the state has negative population growth in according to census 2011, ठीक है। तो देखिए ये जो देश है, सॉरी ये जो प्रदेश है वो है नागालैंड, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। नागालैंड की राजधानी कहाँ पर है? नागालैंड की राजधानी है कोहिमा, ठीक है। और नागालैंड का एक त्यौहार भी काफ़ी प्रसिद्ध है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है हॉर्नबिल। तो याद रखिएगा इतने पॉइंट्स इसमें से। और अब आगे चलते हैं आगे। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक शहरी आबादी वाला राज्य कौन सा है? देखिए क्वेश्चन जो है वो ध्यान से देखिएगा। सबसे अधिक शहरी आबादी वाला राज्य, as per census 2011 the state in India with the with the highest urban population. अब यहाँ पर एक बात याद ध्यान रखिएगा कि जो विकल्प हैं उसी में से हमें उत्तर को सर्च करना है, ठीक है। तो जैसे कि अगर इसमें दिल्ली होता तो हम दिल्ली को ही बता देते कि दिल्ली जो है सबसे हाईएस्ट लेवल पर अर्बन पॉपुलेशन रखती है, लेकिन इसमें दिल्ली तो है ही नहीं है। तो यहाँ पर बात करेंगे हम जो विकल्प दिया गया है उसके अनुसार ऑप्शन बी सही होगा, यानी कि महाराष्ट्र यहाँ पर सही जवाब है, ठीक है। तो हाईएस्ट अर्बन जो पॉपुलेशन है वो इस विकल्प के अनुसार जो है महाराष्ट्र सही है। एक्चुअली में जो अर्बन एरिया होता है वो क्या होता है ये भी आपको जाना चाहिए। तो अर्बन एरिया मतलब जहाँ की आबादी जो है वो कम से कम पाँच हज़ार हो और वहाँ पर एक किलोमीटर स्क्वायर में कम से कम चार सौ लोग यानी कि चार सौ पर्सन पर किलोमीटर स्क्वायर पर रहते हों, और जहाँ की सेवेंटी फाइव परसेंट जो आबादी है वो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटी में हो, ठीक है, तो उसे कहा जाएगा कि वो अर्बन एरिया है, वो अर्बन पॉपुलेशन में आता है। और इस विकल्प के अनुसार महाराष्ट्र सही है। वैसे अगर आप देखेंगे तो सही जवाब यहाँ पर होगा, अगर क्वेश्चन ये पूछा जाता कि टोटल हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन और उसमें दिल्ली रहती, तो सबसे पहले तो यहाँ पर सबसे अधिक जो अर्बन पॉपुलेशन है उसमें सही जवाब होता दिल्ली का, ठीक है, दिल्ली। तो अगर दिल्ली होती तो दिल्ली पहला जवाब होता। और इसके बाद नंबर आता है गोवा का, और तीसरे स्थान पर आता है मिजोरम, ठीक है, तीसरे स्थान पर मिजोरम हो गया, और फिर आता है तमिलनाडु, फिर केरल और फिर महाराष्ट्र। तो इस विकल्प में क्योंकि ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, तो महाराष्ट्र ही सही जवाब होगा, लेकिन दिल्ली होता तो दिल्ली पहले स्थान पर होता। एक्चुअली में ऑल ओवर अगर देखा जाएगा टोटल हाईएस्ट अर्बन पॉपुलेशन के हिसाब से दिल्ली पहले स्थान पर है। समझ गए आप? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं जनगणना 2011 के अनुसार भारतीयों में साक्षरता दर कितनी है। देखिए पूरे भारत के बारे में यहाँ पर बात हो रही है कि पूरे भारत में जो भारतीयों में साक्षरता दर थी वो कितनी है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब इसका हो जाएगा seventy four point zero four percent. अब यहाँ पर अगर ये आपसे पूछा जाता कि ऑल ओवर जो मेल लिटरेसी है, ठीक है, मेल लिटरेसी वो कितनी है, तो मेल लिटरेसी है यहाँ पर eighty two point one four percent. और वहीं पर अगर बात होती कि फीमेल लिटरेसी कितनी है, तो फीमेल लिटरेसी है sixty five point four six percent. समझ गए आप? और जो हाईएस्ट इंक्रीज हुआ है लिटरेसी रेट में, तो उसके लिए दादर नगर हवेली है। तो दादर नगर हवेली जो है आप समझ रहे हैं कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, और राज्यों में जो हाईएस्ट लिटरेसी रेट जो इंक्रीज हुआ है उसमें बिहार आता है। तो अगर बात करेंगे यूनियन टेरिटरी में तो दादर और नगर हवेली है, और अगर स्टेट के बारे में बात करेंगे तो सही जवाब हमारा हो जाएगा बिहार, ठीक है, समझ गए आप। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर फाइव पे आते हैं। जनसंख्या पर राष्ट्रीय आयोग की अध्यक्षता कौन करता है? देखिए यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The national commission on population is headed by, तो नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन जो, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी ग्यारह मई दो हज़ार को, ठीक है, सीधे सीधे ग्यारह मई दो हज़ार को, और इसको हेड करते हैं प्रधानमंत्री। अब अगर सवाल ये पूछा जाए कि नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन का जो डिप्टी चेयरमैन होता है वो कौन होता है, तो इसका वही जवाब होगा, यानी कि नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष होते हैं वही डिप्टी चेयरमैन होते हैं किसके, नेशनल कमीशन ऑन पॉपुलेशन के, ठीक है, समझ गए आप। तो यहाँ पर देखेंगे अगर आप तो इसकी, इसका जो गठन हुआ था the national commission on population, तो गठन हुआ था ग्यारह मई दो हज़ार को, और इसको हेड कौन करता है, प्रधानमंत्री। तो इसको आप जरूर याद रखना। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, दो हज़ार ग्यारह से पहले जाति जनगणना, ठीक है, Prior to 2011 the caste census was last conducted by, यानी कि 2011 से पहले जो जाति जनगणना हुई थी वो कब हुई थी? तो सबसे पहले तो हुई थी 1931 में, याद रखना इसको, तो 1931 इसका सही जवाब है। अच्छा, एक बात और भी कि 2011 की जो जनगणना थी उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, ये क्वेश्चन भी कभी-कभी पूछा जाता है। तो याद रखिएगा कि 2011 की जो जनगणना थी इसकी शुरुआत हुई थी वेस्ट त्रिपुरा से, वेस्ट त्रिपुरा के एक डिस्ट्रिक्ट से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। और 2011 के जो रजिस्ट्रार जनरल थे, समझ गए आप, जो 2011 के रजिस्ट्रार जनरल थे वो कौन थे? सी चंद्रमौली। इसके बारे में आगे बात करेंगे। और 2011 की जो जनगणना थी वो 15वीं जनगणना थी, और अब 2021 में जो होने वाली है वो कौन सी होगी? 16वीं जनगणना होगी। अच्छा, कमेंट करके बताइए कि 2021 यानी कि 16वीं जनगणना जो होने वाली है उसके लिए जो रजिस्ट्रार जनरल हैं वो कौन होंगे, ठीक है, ये आपको बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्वतंत्र भारत के पहले रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त कौन थे? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको जो है कंफ्यूज करेगा, लेकिन आप जो है बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो सही जवाब है वो क्या निकल के आएगा? सही जवाब इसका निकल के आएगा एम डब्ल्यू एम ईट्स, ठीक है, एम डब्ल्यू एम ईट्स। अब स्वतंत्र भारत के जो पहले चुनाव हुए थे वो कब हुए थे? 1951 में हुए थे, 1951 में। लेकिन एम डब्ल्यू एम ईट्स जो थी इनकी मृत्यु हो गई थी कब? 1948 में। अब भारत आज़ाद हुआ था 1947 में, तो भारत क्योंकि आज़ाद हो गया था ना, तो उसके बाद 1948 में 1951 की जनगणना के लिए जो रजिस्ट्रार जनरल बनाए गए थे वो बनाए गए थे एम डब्ल्यू ईट्स, लेकिन इनकी मृत्यु हो गई 1948 में, तो इनके स्थान पर रखा गया था आर ए गोपाल स्वामी को, ठीक है। फिलहाल इसका सही जवाब होगा एम डब्ल्यू एम ईट्स, और अगर ये विकल्प नहीं होते तो सही जवाब होता आर ए गोपाल स्वामी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य कौन सा है? Indian state with highest population. तो सबसे अधिक जनगणना, देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, ठीक है, और इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश की जनगणना जो मतलब कि जनगणना 2011 के अनुसार जो उत्तर प्रदेश है ये जनसंख्या में सबसे हाईएस्ट पॉपुलेशन वाला स्टेट है। और सबसे लोएस्ट कौन सा है? तो सबसे कम जनसंख्या थी किसकी? सिक्किम की, ठीक है। तो हाईएस्ट कौन है? उत्तर प्रदेश। लोएस्ट कौन है? सिक्किम। और अगर क्रम से देखा जाए तो सबसे हाईएस्ट जो जनसंख्या थी, हाईएस्ट पॉपुलेशन, वो किसकी है? यूपी की। यूपी के बाद, यूपी के बाद जो आता है महाराष्ट्र, ठीक है। यूपी के बाद कौन आता है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद नंबर आता है किसका? बिहार का।
और बिहार के बाद कौन आता है? वेस्ट बंगाल, ठीक है। तो ये क्रम बनेगा इसका। और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में शहरी आबादी कितने प्रतिशत है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत में शहरी आबादी 2011 की जनगणना के अनुसार कितनी है? देखिए, जब देश आज़ाद हुआ था 1947 में, 1947 में, तो उसके बाद जो पहली जनगणना हुई थी कब हुई थी? 1951 में। तो उस समय जो शहरी आबादी थी वो कितनी थी? 17.3%, ठीक है। लेकिन अब ये बढ़कर कितनी हो गई है 2011 में? ये हो गई है इकतीस दशमलव तीन छः परसेंट। तो ये विकल्प सही होगा, thirty one point three six percent. तो दोनों याद रखना, 1951 में कितनी थी? 17.3, अब हो गई है इकतीस दशमलव तीन छः, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। पॉपुलेशन ट्रेंड के अनुसार हाई ग्रोथ पीरियड माना जाता है, यानी कि कौन सा दशक था जिसमें जनसंख्या की वृद्धि बहुत तेज गति से हुई थी। तो यहाँ पर जो चार विकल्प दिए गए हैं उसके अनुसार ही आपको उत्तर देना है, हालांकि यही सही जवाब भी होगा। तो 1951 से लेकर 1981 तक का जो पीरियड रहा वो पीरियड ऑफ हाई ग्रोथ माना जाता है, तो ऑप्शन सी। अब यहाँ पर जो टाइम स्पेन दिया गया है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि 1891 से लेकर 1921 तक यहाँ पर जो पॉपुलेशन रही वो स्टेगनेंट रही, ठीक है, मतलब लगभग समान रही, स्थिर रही थी, स्थिर वाला वर्ष रहा। उसके बाद स्टीडी ग्रोथ देखा गया था 1921 से लेकर 1951 तक। हालांकि अगर वहीं पर देखा जाए तो 1911 से 1921 के बीच में एक डाउनफॉल भी देखा गया था। और 1951 से लेकर 1981 तक का जो पीरियड था वो हाई ग्रोथ का था। और 1981 से लेकर 2011 तक, यानी कि अब तक का पीरियड जो है ये डिक्लाइन ग्रोथ का है, ठीक है। तो ये बात आप जरूर याद रखना। इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं women to man ratio in India as per census 2011। तो जो भी प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं वो 2011 के हिसाब से ही बन रहे हैं। तो ये तो बहुत आसान है कि 2011 की जनगणना के अनुसार जो लिंगानुपात है वो कितना है, तो वो है 940, मतलब कि 1000 पुरुषों पर 940 महिलाएं हैं। तो ये देखो बहुत कम नहीं है लेकिन काफ़ी कम है, और इसको रिजनेबल मत मानना, ठीक है। जब आंकड़े बढ़ते हैं तो 0.01% का जो भी डिफरेंस होता है ये बहुत बड़ा डिफरेंस होता है, आगे चल के क्रिएट कर देता है। तो ये हो गए 11 प्रश्न। अब कुछ प्रश्न मैं आप लोगों से पूछता हूँ, ठीक है। इसका उत्तर क्या करना है आपको नीचे देना है लिख के कमेंट बॉक्स में। हालांकि इसको मैं डिस्कस कर रहा हूँ तुरंत ही, लेकिन सबसे पहले आप लोग बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा। अगर आपको उत्तर पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो आप थोड़ा सा वेट करें, जस्ट मैं आपको आंसर भी करता हूँ। तो बताइए कमेंट करके कि किस दशक में भारत की जनसंख्या में नेगेटिव ग्रोथ रेट देखने को मिली थी। तो ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, तो अभी बताइए कि कौन सा दशक था जिसमें भारत की जनसंख्या में नेगेटिव ग्रोथ रेट देखने को मिली थी। दूसरा सवाल होगा कि 2011 की जनगणना के समय, देखिए अलग अलग कमेंट मत करिएगा, एक ही में कमेंट करिएगा, ठीक है। जब आप लोग आप लोग अलग अलग कमेंट करते हैं तो जो एक वन लाइन कमेंट होते हैं ना, उसको क्या करता है यूट्यूब, स्पैम कर देता है, और यही वजह होती है कि मैं आपके मैक्सिमम कमेंट को देख ही नहीं पाता हूँ।
या फिर जब आप कोई उसमें लिंक डाल देते हैं कि ये लिंक पे जाइए, तो लिंक को भी यूट्यूब क्या करता है, स्पैम कर देता है, तो वो लिंक भी हमें नहीं दिखते हैं। तो लिंक और इस तरीके वन लाइनर जो मतलब कि वन लेटर टू लेटर के जो कमेंट होते हैं उसको करने से आप लोग बचा करो, अगर आप चाहते हो कि कमेंट मुझ तक पहुँचे तो। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आते हैं। 2011 की जनगणना के समय भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त कौन थे? तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा 2011 के भी बारे में और 2021 के भी बारे में, दोनों के बारे में बताऊंगा आगे, अगर आपको पता है तो बताइए आप। और 2011 की जनगणना में आबादी का जनघनत्व कितना रहा था? जनघनत्व मतलब प्रति वर्ग किलोमीटर में कितने लोग रहते थे 2011 के Census के, Census के अनुसार। और 2001 से 2011 के बीच जो दशकीय जनसंख्या वृद्धि रही थी वो कितने प्रतिशत रही थी, ये भी बताना है आपको। और अगला क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना में सबसे कम आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो बात यहाँ पर क्या हो रही है, केंद्र शासित प्रदेश के बारे में। तो फ्रेंड्स ये वो प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें से आप कितने प्रश्नों का उत्तर दे पा रहे हैं इससे आप अपनी तैयारी को परख सकते हैं। और अगला क्वेश्चन होगा कि 2011 की जनगणना में शिशु लिंगानुपात जो कि जीरो से छः वर्ष तक के थे कितना रहा था। और लास्ट क्वेश्चन है कि भारत में दुनिया की कुल आबादी का कितना प्रतिशत है, यानी कि दुनिया की जो पूरी आबादी है और भारत की जो जनसंख्या है तो दुनिया की आबादी का कितने प्रतिशत है भारत की जनसंख्या, ये क्वेश्चन है यहाँ पर, ठीक है। तो 18 क्वेश्चन आपके हो गए और मुझे लगता है कि बहुत सारे एडिशनल भी हम लोगों ने क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं पॉइंट्स। और ये जो पीडीएफ है इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर आपको उत्तर भी मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर भी अब मैं आप लोगों को दे देता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं किस दशक में भारत की जनसंख्या में नेगेटिव ग्रोथ रेट देखने को मिली थी। तो जो पहला क्वेश्चन था वही मैंने आपको बता दिया था। पहला क्वेश्चन 1921, तो 1911 से लेकर 1921 के बीच में, ठीक है। तो ये हो गया इसका सही जवाब। और 2011 की जनगणना के समय भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त कौन थे? तो ये थे श्री चंद श्री सी चंद्रमौली, ठीक है, श्री सी चंद्रमौली। और 2021 में कौन रहेंगे? 2021 में तो ये रहेंगे श्री विवेक जोशी, ठीक है, ये आप याद रखना, श्री विवेक जोशी। तो जो जनगणना होगी 2021 में वो भारत की 16वीं जनगणना होगी, ठीक है, 10 साल के बाद होती है, मतलब 160 साल पूरे होने वाले हैं। इसके बाद आता है कि 2011 की जनगणना में आबादी का जनघनत्व कितना रहा था। तो ये क्वेश्चन भी कई बार रिपीट हुआ है। तो इसका सही जवाब होगा 382, 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद है 2001 से 2011 के बीच दशकीय जनसंख्या वृद्धि कितनी रही थी। ये क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, 17.64%, ठीक है, याद रखना इसको। और 2011 की जनगणना में सबसे कम आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो ये है लक्षद्वीप, ठीक है, लक्षद्वीप है। और यहाँ की जो आबादी है वो बहुत ही कम है, मात्र चौंसठ हज़ार चार सौ उनतीस व्यक्ति यहाँ पर रहते हैं।
2011 की जनगणना में शिशु लिंगानुपात कितना रहा था? तो ये माना गया था 919, और इसमें भी जो रूरल था वो अधिक था। रूरल था कितना? 923, और अगर अर्बन के बारे में बात करें तो अर्बन 905 ही था, ठीक है। और भारत में दुनिया की कुल आबादी का कितना प्रतिशत है? तो ये भी याद रखना 17.5%, ठीक है। तो ये हो गया आज का सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। बहुत सारे पॉइंट्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए हैं। खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ R O A R O, U P P C S और सभी परीक्षाओं के लिए भी। तो ये वीडियो अगर आपको एक बार में समझ नहीं आया तो दो तीन बार देख लीजिएगा प्ले करके, तो आपको जनसंख्या जो है वो अच्छे से रट जाएगी, ठीक है। डिटेल वीडियो जल्दी अपलोड होंगे, बने रहिए हमारे साथ चैनल पे। वीडियो पसंद आया तो इसे अधिक से अधिक लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.